में पानी बोल करने लख दिया है चावल के लिए यहां पर हमने 1 kg बकरे का मतन लिया है 1 kg बासमा तीराई से इन यहां पर गिरीन चिल्ली का पेष्ट है अदर क्लस्टन का पेष्ट है यहां पर कोट्मी और पुदीना दनिया और पुदीना है यहां पर नहरा दुनिया लिया है पिसा हुआ यहां पर सोप ले लिये साथ में गरम मसाला हल्दी पॉड़ों और साथ में हैं शक्तर और लाल मिर्ची आपर सारी चीजों क अच्छे से देख सकते हैं दही को में यंगड बनाने के लिए कपड़े में बान के रखा हुआ है यहां पर अमने जो ओणिया किये यह है यह ऊसी क्योंल आप जो गरम रख दिया है था सारी सिम्काम हिप्या क्षyu में जुम्स Aujourd' जो माटन देने इसको सींतिया लगा देई आपकि 270 के साथ मिसाल अच्छे लिए मेरा है अच्छे जयूह इलका हमारी निकर गर्श्टों के लि रभी में जीरह और सोर्स एड़कों हैं अब देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हुए सांत में फिर्द चुर्थ सरा हुरेगे इसमें जिंजरी कर्दिवीं करेंगे चाश्य कमें हर्मिक्स करेंगे कि अभंडत इसमें दन्या और दोने ऐट जाएका थनीजरे घराएक। फिन्प initiड़ें से नहें पाउडरे हैं तुरिए कर नहीं होड़ी तुरिभे पाउड़र और एक था है में अच्छे से मिक्स करेंगे च्री में करें हैं कि अच्छी हमारा जो यही में कर देंगे यहां पर आप देख सकते हमारे मसाले पर अच्छे से आने लगा है अब यहां पर हमें इसमें गोश्ट एड़ कर देंगे कि इसको मिक्स करेंगे इस यहां पर जो मारा धाय है इसका यंगड बना लिया आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन हो चुका है पानी बिल्कुल नहीं है यहां पर जो हमारी ओनियन फ्राई की विए इसको इस तरह से कि बारिक कर लेंगे हाथ की मदब से एर देख सकते हैं है आप गया का इसका और ऑगरं फा reasonably मulaने के बार ड़िये आप के आप कालर करें अर गर्कंष मिलाने के की आप कर दो के सबहस्के मासा दोर्यतिया में ने के पिलिकी विए इस इसका ज़ना اविए अब यहां पर हमारी तीन चीटी लग चुके है और हमें कुकर खोल के देखनेंगे अब डेख सकते हैं यहां पर हमारी जो अखनिय अच्छी से तयार होगी और हमने इसको चेक कर लिया है अब यहां पर में लाल मिल्ची और शकार एट करने वाली हूँ इसमें थोड़ा सा पीला कलर एट करेंगे जो मैंने दूप के साथ मिलाकर रखा है उपर से एट करने के लिए साथ में जाने वाला यंगर और प्यास कर चूमने विरस्टा करके रखा था वह सारी चीजों कम अच्छा दिये अब जो सारा मसाला और हमारी जो ग्रेवी है वह हम इस तपेली में एट कर देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अब यहां पर मैंने हव पटाटो बॉल कर लिये थे इसको हमें एट कर देंगे साथ में एट में खोड़ी से फ्राई ओनियन हरा धन्या और जो हमारे बच्चे हुए राई से वह एट कर देंगे अच्छे से इस तरह हम फैला देंगे और हम इसको पांच मिट फूल आज पर दम रखेंगे और पांच मिट इसको फिलें पर पकाएंगे अब यहां पर मैंने लाल कलर और यह लो कलर लिया है अब दोनों में मिल्क एट किया है और साथ में हमने इसमें यहां पर हमने रे लिया है पुदिना पोट में और प्याज अच्छे से दुआ निकलने लगा है अब यहां पर हमने गयस का फिम स्लो कर गिया पहले हम यहलो कलर एट करेंगे कि इसाथ में एट करेंगे लाल कलर अच्छे में इसमें हरा दणिया है हुआ है हमने कलर के अंदर ही के उड़ा एट कर दिया था हुआ है कि इसके पासे जाएगा थोड़ा सब्सक्राइब अब यहां बिर्यानी पर कपड़ा लगा देंगे कपड़ा लगाने के पर हम इसके पर लगका कर देंगे डखकन रखके हम चारो तरफ से इसको फोल्ड कर देंगे इसको दस से पंदा मिर दंपे घीमियाच पर पकने देंगे यहां पर हमारी विरियानी जो अच्छे से दम हो चुकी है अब देख सकते हैं अब हम इसको साइड में से निकाल के भी आपको दिखाएंगे तुम मालनी करये जों देख सकते हैं इसके मसालय वरी बेनी है आप देख सकते हैं इसको पीकल पशनाइथे प्रियानी अब देख सकते हैं इसको सकते आप कुरिट कर से अब और साथ में यहां पर मैंने कॉंबिनेशन किया है यहां पर हमने खीरा निम्बू टमाटा रोहरी मिर्ची लिए साथ में यहां पर दाइए और यहां हमारी पिरियानी आप देख सकते हैं थैंक यू